नमस्कार, मैं राधिका जियाल और आप सब देख रहे हैं Khulasa News. वैसे तो हम सब जानते हैं और ये बोला भी जाता है कि मंदिर जाने से पहले जूते चप्पल बाहर उतार लेने चाहिए, लेकिन आप में से कोई कभी ऐसे मंदिर गया है जिसमें मां दुर्गा को चप्पल चढ़ाई जाती हो? सुनकर हैरानी हुई ना? मुझे भी हुई थी। आइए आपको इस खबर के पीछे की असली बात बताती हूँ। आपको बता दूं कि यह मंदिर मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। kolar इलाके पर बनी एक छोटी पहाड़ी पर यह मंदिर स्थित है। यह मां दुर्गा का मंदिर है। इसे लोग जीजी बाई के नाम से भी जानते हैं। बात यह है कि लोग इस मंदिर में मन्नतें मांगने आते हैं और जब उनकी मन्नत पूरी हो जाती है तो वह माँ को नई चप्पलें भेंट करने आते हैं। और मज़े की बात यह है कि गर्मियों में माँ को सिर्फ चप्पल ही नहीं, चश्मे, घड़ी और बाकी सामान भी चढ़ाए जाते हैं। इसके पीछे की कहानी यह है कि एक शख्स ओम प्रकाश महाराज, जिन्होंने इस मंदिर में यह मूर्ति स्थापित की थी और यहाँ शिव पार्वती का विवाह भी करवाया था और अपने हाथों से कन्यादान किया था, तब से वह मां दुर्गा को अपनी बेटी मानकर उनकी पूजा करते हैं। और उन्होंने ये भी बताया कि उन्हें कभी-कभी यह आभास होता है कि मां दुर्गा को उन्हें पहनाए हुए कपड़े पसंद नहीं आए, इसलिए वह उनके कपड़े दो तीन घंटे में बदलते रहते हैं। उन्होंने ये भी बताया कि मां दुर्गा के लिए विदेशों से चप्पलें आती हैं, क्योंकि यहाँ मंदिर आने वाले लोग विदेशों में बस गए हैं, तो कभी पेरिस तो कभी इंग्लैंड से मां दुर्गा के लिए चप्पलें आती हैं। मज़े की बात यह है कि सिर्फ चप्पल ही नहीं, गर्मियों में मां दुर्गा को टोपी, चश्मा और घड़ी भी चढ़ाई जाती है। यह परंपरा लगभग बीस सालों से ऐसी ही चलती आ रही है। तो दोस्तों, आपने कमेंट नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए कि कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारा channel. Keep watching Khulasa news.